चंद्रयान शून्य तीन के सफल लैंडिंग के एक वर्ष पूर्ण होने की खुशी में कस्तूर्बा गांधी आवासिय विद्याले के समस्थ छात्राओं ने इस दिन को राष्ट्रिय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया। पूरे देश में आज यानी 23 अगस्त को पहला राष्ट्रिय अंतरिक्ष दिवस पहला अंतरिक्ष वार्षिक उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। के साथ हात में तिरंगा लेकर भारत माता की जैकारे लगाते हुए देश पर गर्व जाहिर किये। वही आवासिय विद्याले की अधिक्षिका कामिनी जोशी ने बताया कि यह दिन चंद्रयान तीन की सफलता से जुड़ा है। चंद्रमा पर सफल लैंडिंग की उपलब्धी को याद करते हुए पहले नैशनल स्पेस डे को लेकर छात्राओं से एक दिन पूर्वी चर्चा कर ली गई थी। उन्होंने कहा देश के अंतरिक्ष मिशन की शांदार उपलब्धी को उजागर करने के लिए तेईस चंद्रयान तीन मिशन की उलेक्मिय सफलता का सम्मान करना हम सभी देशवासियों के लिए गर्व की बाद है। इसी तार्तम्य में कस्तूरबा गांधी आवासिय विद्यालय के कक्षा शून्य शून्य साथ शून्य आठ के बालिकाओं ने चंदा मामा को पत्र लिखा जिसमें बच्चों ने मन की बाद। पेंटिंग, कविताये एवं चंदा मामा के गानों पर थिरकते नजर आए। और संदेश दिया कि वो भी कभी चंद्रमा में जरूर जाएंगे। बच्चों ने चंद्रयान बनाकर उसे सांकेतिक लैंडिंग कराकर भारत माता की जय का नारा लगाया कस्तूरबा गांधी आवासिय विद्याले के कार्यक्रम में अधिक्षिका जोशी सहित बालिका नंदनी धुर्वे अनामिकासाहु सहित सभी बालिकाएं उपस्थित रह कर दो कर दो कर दा tes संक कि की जएगार kaloम में उपस्तूरबा गासिय बालिकेएंग के का जएवाज में आवाई